Welcome back, स्वागत है आप लोग का आज के एक और फ्रेश वीडियो में। आज की इस वीडियो में बताएंगे कि फेसबुक पे हम दूसरा आईडी कैसे बना सकते हैं। एक आईडी ऑलरेडी मेरा बना हुआ है, फिर भी मैं इस वीडियो में दूसरा आईडी बनाने के लिए बताऊंगा। सेम तरीके से आप भी अपने मोबाइल में दूसरा आईडी अपने नाम से बना सकते हैं। एक आईडी ऑलरेडी बना हुआ है तो भी आप न्यू आईडी बना सकते हैं। तो इसके लिए जो जो मैं कर रहा हूँ सेम टू सेम कीजिएगा। अगर आपको कुछ भी करने में दिक्कत होता है तो हमसे कमेंट में पूछ भी सकते हैं। तो सिंपल से आपको यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करके सबसे पहले आपको लॉग आउट कर लेना है। पहले आईडी को लॉग आउट पे क्लिक करके आप लॉग आउट कर लीजिए। लॉग आउट करने से आपका आईडी ये रिमूव हो जाता है। वैसे आप इसको लॉग इन बाद में कर भी सकते हो। न्यू आईडी बनाने के लिए क्रिएट न्यू अकाउंट पर क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे आप क्रिएट न्यू अकाउंट पर क्लिक करते हैं गाइज, आपको गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर लेना है। जैसे आप गेट स्टार्टेड पे क्लिक करते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल अपना नाम जो भी रखना चाहते हैं, जिस आईडी से नाम बनाना चाहते हो वो नाम डाल दीजिए। First name and last name, Suraj Kumar, जो भी रोहित कुमार जो भी है उस नाम को आप लिख लीजिए। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। दोस्तों देखिए, जिस नाम से अपना आईडी बनाना चाहते हो वही नाम डालिएगा, ठीक है। उसके बाद अपना डेट ऑफ बर्थ, जो भी आपका जन्मदिन है, जन्मतिथि है, वो आप सेलेक्ट कर लीजिए। 2003, 2004, 2005 जो भी है ना वो आप कर सकते हैं। मेरा 2004 है तो मैं 2004 कर लेता हूँ एंड यहाँ पे नेक्स्ट कर लेते हैं। नेक्स्ट पे सिंपल सा मैं क्लिक करूँगा, ये बर्थ ऑफ डेट सेलेक्ट कर लेने के बाद तो उसके बाद मेल फीमेल और मोर ऑप्शन। अगर आप मेल हो, जनरल आपका जो भी है, स्त्रीलिंग या फिर पुल्लिंग, वो आप सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पे मैं मेल हूँ तो मेल ही करूँगा ना, इजीली हम नेक्स्ट कर लेते हैं एंड अलाउ कर लेना है। मेल हो, मेल का मतलब होता है लड़का, फीमेल का मतलब होता है लड़की, तो आप जो भी हैं कर लीजिएगा। उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर डालना पड़ेगा वेरीफाई करने के लिए। मोबाइल नंबर आप डाल लीजिए, आपका जो भी नंबर हो आप यहाँ पे डाल सकते हैं एंड यहाँ पे नेक्स्ट कर लीजिएगा। मैंने सिक्योरिटी के तौर पे अपना स्क्रीन को ब्लर कर दिया हूँ क्योंकि मेरा नंबर यहाँ पे दिख रहा था। और सेकेंड काम क्या करना है, नंबर डालने के बाद अपना पासवर्ड बना लीजिए स्ट्रॉन्ग सा, अच्छा सा कोई पासवर्ड बनाइएगा। देन उस पासवर्ड को किसी कॉपी पे लिख के रख लीजिएगा क्योंकि गाइस बाद में कभी काम भी आ सकता है। तो पासवर्ड बना के अच्छे से लिख के रख लेना, ठीक है। तो मैंने पासवर्ड बनाते टाइम स्क्रीन को ब्लर कर देता हूँ एंड यहाँ पे मैं बना लेता हूँ अच्छा सा स्ट्रॉन्ग पासवर्ड। तो गाइस यहाँ पे पासवर्ड रख लेने के बाद I agree पे क्लिक करना है। गाइस मैं डिटेल में सारा कुछ समझा रहा हूँ, अगर आपको फिर भी कुछ समझने में दिक्कत होता है तो हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं, बस सिंपल सा है। उसके बाद आपको यहाँ पे send code SMS second वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इससे क्या होगा कि उस नंबर पे आपको कोड सेंड किया जाएगा जो आपने नंबर डाले थे कुछ देर पहले, वो नंबर पे वेरीफाई करने के लिए ओटीपी आते हैं और आपको ईजिली यहाँ पे फिलअप कर देना है। तो हम यहाँ पे वेट कर लेते हैं, वेरीफाई करने के लिए कोड आते हैं, कंफर्मेशन कोड, ठीक है, वेट कर लीजिएगा। कोड आ जाने के बाद आप यहाँ पे डाल दीजिएगा। अगर आपका फिर भी कोई सवाल हो, कुछ करने में दिक्कत होता है तो हमसे कमेंट में पूछिएगा, बार बार मैं ये बता रहा हूँ गाइस। एंड यहाँ पे ये सब कर लेने के बाद सेव पे क्लिक कर लीजिए और आपको यहाँ पे डीपी फोटो सेलेक्ट करना होगा। जो आपने फेसबुक खोले हैं उस पर आपको कुछ फोटो रखना पड़ता है, तो एड पिक्चर पे क्लिक करेंगे, अलाउ कर लेंगे।
मैं फॉर एग्जांपल के लिए मैं आपको बताने के लिए किसी दूसरे का फ़ोटो सेट कर रहा हूँ, मैं अपना नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। एग्जांपल के तौर पे चाहूँ तो मैं अपना भी कर सकता हूँ, बट मैं दूसरे का कर रहा हूँ। एंड यहाँ फोटो को कट वगैरह कर लीजिएगा, ऊपर का पार्ट या फिर नीचे का पार्ट को सेलेक्ट करके डन कर लीजिए। देन कोई फ्रेंड वगैरह यहाँ पे सजेस्ट किया जाएगा, आप फ्रेंड को फॉलो वगैरह, फ्रेंड रिक्वेस्ट वगैरह सेंड कर सकते हो, या फिर नहीं भी करना चाहो तो स्किप पे क्लिक करके वेलकम टू फेसबुक आपको आ जाएगा और आपका फेसबुक यहाँ पे चालू हो जाएंगे जस्ट अ सेकेंड। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। ये लॉगिन हो गया मेरा पुराना वाला आईडी, अभी कैसे लॉगिन करना है ये मैं बता देता हूँ। सिंपल सा थ्री डॉट पे फिर से क्लिक करते हैं। देन यहाँ पे अपना नाम पे क्लिक कीजिए, सूरज ट्यूब। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपका पुराना आईडी प्लस न्यू आईडी दोनों शो करते हैं। जिस आईडी को लॉगिन करना चाहते हो उस आईडी पे क्लिक कीजिएगा, देन ईजिली आप उस आईडी को आराम से लॉगिन कर पाओगे। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। इसी तरीके से पुराना आईडी या फिर कभी भी न्यू आईडी पे आप शिफ्ट हो सकते हैं। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में ज़रूर बताइए।